का आरके चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है आगे मैंने आपको वी शेप का वी गले में नक में आपको इनर बनाना सिखाया था मैंने आज आपको मैं राउन गले का इनर बनाना सिखायांगी किसी की डिमांड के उपर है गोल नेक वाला इनर बनाना सिखाया रही है यह वी शेप में है तो हम गोल गले का बनाएंगे यह दिखो जि मैंने बड़ा ही बनाया है हे बड़कुल आगे मैंने जहां से शुरू कर लेज जा यासे ओन ड़ा की मैने कटींंग करती हुन और कंदीं ने की मैंने वैसे इसकी सीधी-3 Chief चार फंदे रक लिए जहां से कट ने की जोड़ा सा बनाकर थोड़ा सा दुइंगा कम रखेंगे इसलिए है मेले मैं इधर मैंने एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नों दस किया हुआ कि 42 फंदे मैंने रखे हैं इधर भी 42 फंदे हैं अब बीच वाले फंदे हमने एक साथ ही बंद कर देंगे छे फंदे छे फंदे हम एक साथ बंद कर देंगे एक दो तीन चार पांच और छे फंदे हम एक साथ बंद करने के बार यह फंदे हम छोड़ देंगे पहले हम यह वाला साइड पना लेंगे बंद कर दो ही बंद हम जगे बंद पहले हम इंद प्हां एक साथ बंद बंद पत्व कर दोड़कर दो खोलो फंद हम ले वाला यह मैंने बड़े बच्चे कहीं बनाया है चोटे बच्चे का बनाना तो फंदे आप एक साल के बच्चे के आप तीस रख लो दो साल के पैंतीस ऐसे पांच पांच दास पास फंदे बढ़ा कर आप रख सकते हो यह हमारी चार फंदे बॉर्डर के है उल्टी स्लाई चार फंदे सीधे बुनके बाकी पूरी उल्टी कर दें चार फंदे सीधे बाकी सारे उल्टी पूरी होगी एक फंदा हमने बुनना नी वैसी उतार लेना सीधा फंदा उतारा एक फिर एक पुना एक दो तीन और चार पहले चे किये थे अब हमने चार कर लें देखो ऐसे राउंड राउंड में आ जाएगा अब चार हमने कर दिये छार फंदे फंदे हमने बिना वने उतार लेना कि पूरी स्लाइस सीधी वह चार पंदे हमाुरे हमारे फिर सीधे आ जाएगे पूरी अल्टी करके सीधी में मिलता सीधी एक हम हम जैतेा कि एक पंदा पतार में था, एक, दो, ती, एक सार अराओं लिप्यार है, एक सार, एक सार, एक सार, एक सार, एक सार, एक, फिर एक पंदा, ऐसे उतार लिया, सीदी स्लाइब, इसे विए ऐसे उतारा, एक, और दो, जिदो कितना समूथ आ रहा है, अब दो, दो, फंदे हमने पांच बारी बंद करने हैं, दो, दो, फंदे पांच बारी बंद करके, फिर आपको मैं दिखाती हैं, एक बारी किया, पहले छे किये, फिर चार, फिर तीन, फिर दो, अब दो, दो, फंदे हमने पांच बारी बंद करने हैं, फिर आपको आगे, मैं LA everything been together place I know 5-5-2 बार करके छोटे पच्चें एक पूरा पूरा आ जाएगा जए बढ़ा था है कर दोई मैंने को थोड़ी सिम्पल डालना पLES यहां से इतना डाला मैंने 123 Life ChunChaines मैंने सिंपल डाली एक एक फंदाडह पर देख चर फिर 4 पिर 3 फिर दो करके तो एक फिर सिंपल हमेरा ऐस तरह पूरा मॉंडा प्यार हो गया आप हम दूसरी तरफ जाएंगे दूसरी तरफ भी ऐसे ही हम जे फंदा देखो एक मैंने इसिंपल उतार लिया मैंने एक पर चार कर लिये अब हम तीन करेंगे जी उल्टे ही बुनेंगे हम दो और तीन पहले मैंने चार कर लिये अब तीन हो गए फिर दो करेंगे उदर से हमने सीधी तरफ से किया था इदर हमारा उल्टा आगया उल्टी तरफ से होगा यह देखो जभी ऐसी चेंड सी आएगी यह देखो को नजबीक से दिखाती हूं देखो सिंपल चेंड सी आएगी पता नहीं चलता कहां से हमने कटीं की यह देखो जिस तरह हमने उदर किया चार तीन दो एक एक करके ऐसे हमें इधर इधर भी कर लेंगे पंदे छोटे बच्चे का हो तो हमारा एक दो दो जगा एक एक फंदा हम करेंगे एक बड़ा है इसलिए दो बार बार करना पड़ा हमें पांच बार बार किला को एक सीदी शीला है आगे एक सिदी ते हमारे पूरी शीला है एक सिदी झाल झाल यह फंदा एक आ लिया यह हम ऐसे उतार लिया उल्टी स्लाई यह फंदा उतारा उल्टा बुना इसके उपर से ऐसे एक और दो ऐसे हम जैसे हमने उदर बुना ऐसे पूरा आपको बना कर मैं दिखाती हूं यह देखो पूरा बनके त्यार हो गया यह देखो जो आपने एक एक फंदा उतारते हैं उसके लिए हमने देखो यह शेप इतनी अच्छी आती है ऐसे हमने दूसरा तरफ ही बना लाना पीछे वाला सकते हूं ऐसे पहली वारी वीडियो में बताया था कोशे कैसे कोशे के बीडिंग कैसे करनी है अब वहां वह वाई वीडियो देखके आप बना सकते हूं जाने उप्र मैंने 22 पंदे रखे है यहां 22 फंदे मैंने आप छोटा बच्चे के बनाना हो तो थोड़े कम फंदे डाल के यह साथ आर साल के बच्चे का है इसलिए मैंने बड़ा बनाया है आपको जूर पसंद आएगा आपकी यह कटिंग बहुत तरह मैंने किया है वह share subscribe करना मत बूलना एक हार के चैनल में आपका बहुत स्वागत है आगे मैंने आपको V-shape का वी गले में नेक में आपको इनर बनाना सिखाया था मैंने आज आपको मैं राउंड गले का इनर बनाना सिखाऊंगी किसी की डुमांड के उपर है गोल नेक पला इनर बनाना गोल नेक वाला इननर बनाना सिखा रहे हैं यह वी शेप में है हम गोल गल्ले का बनाएंगे यह दिखो कि यह मैंने बड़ा ही बनाया है कि मैंने बल्कुल आगे मैंने यहां से शुरू कर ले जाए जैसे मॉंडे की मैंने कटिंग करती हूं कि मैंने की मैंने वैसे इसकी सीदी सीदी चार फंदे रख लिए यहां से कटिंग ने की थोड़ा सा बना कर थोड़ा सा डूंगा कम रखेंगे इसके पहले मैं इधर मैंने कि एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नों दस पांच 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 पॉर्टी टू फंदे मैंने रखे हैं इधर भी फॉर्टी टू फंदे हैं आप बीच वाले फंदे हमने एक साथ ही बंद कर देंगे छे फंदे छे फंदे हम एक साथ बंद कर देंगे एक दो तीन चार पांच और छे फंदे हम एक साथ बंद करने के बाद कि यह फंदे हम छोड़ देंगे पहले हम यह वाला साइड बना लेंगे यह मैंने बड़े बच्चे कहीं बनाया है छोटे बच्चे का बनाना तो फंदे आप एक साल के बच्चे के आप तीस रख लो दो साल के पैंटीस ऐसे पांच पांच दास पास फंदे बढ़ा कर आप रख सकते हों कि यह हमारी चार फंदे बॉर्डर के है उल्टी स्लाई चार फंदे सीधे बुनके बाकी पूरी उल्टी कर देंगे चार फंदे सीधे बाकी सारे उल्टी उल्टी सले पूरी हो गई एक फंदा हमने बुनना नी वैसी उतार लेना सीधा फंदा उतारा एक फिर एक पुना एक दो तीन और चार पहले छे किये थे अब हमने चार कर लें दिखो ऐसे राउंड राउंड में आ जाएगा अब चार हमने कर दिये सीधी उल्टी सलाई में एक फंदा हमने बिना बुने उतार लेना पूरी सलाई सीधी वह चार पंदे हमारे फिर सीधे आ जाएगे उल्टी पूरी उल्टी करके सीधी में मिलते हैं यह देखो उल्टी स्लाइब में होने फंदा फेर जाया ऐसे बुना नहीं ऐसे उतार लिए सीधी स्लाइब एक फंदा तो तार में था एक एक, दो, तीर, इज़ेको एक साथ और आउंग से आ रहा है एक साथ एक फिर एक पंदा ऐसे उतार लिया सीधी स्लाइब एक और दो जिदो कितना सुमूथ आ रहा है अब दो दो फंदे हमने पांच बारी बंद करने हैं फिर आपको मैं दिखाती हूं एक बारी किया पहले छे किये फिर चार फिर तीन फिर दो अब दो दो फंदे हमने पांच बारी बंद करने हैं फिर आपको आगे मैं दिखाती हूं यह रिखो पहले मैंने छे किये फिर चार फिर तीन फिर दो दो किये एक दो तीन चार पांच बारी करके फिर मैंने एक एक फंदा घटाती गई पांच बारी दो रचाहें पिर एक एक कटा तांगे फिर अमने पूरे करके फिर मैंने दो सिम्पल सब्सक्री हseits चार पांचका फNewят छोटे बचेwydd का होगा तो आपका पूरा सोbesondere आ जाएगा यह बड़ा था इसलिए मैंने थोड़ी सिमपल डालना पड़ता यहां सिंपल या मैंने एक दो तीन चार six लाइया मैंने सिंपल डाले ट इक फंदार पर यह तो देट rest यह चार फे तीन फेस्ट करें मैंने एक एक फिर सिंपल हमेड़ comment एस थरह दूस्शार पूरा मोंडा त्यादो कीरीक आँ अब हम दूसी तरफ जाएंगे, दूसी तरफ भी ऐसे ही हम, जे फंदा देखो, एक मैंने सिंपल उतार लिया, मैंने एक पर चार कर लिये, अब हम तीन करेंगे, जे उल्टे ही बुनेंगे हम, दो और तीन, पहले मैंने चार कर लिये, अब तीन हो गए, फिर दो करेंगे, उदर से हमने सीधी तरफ से किया था, इधर हमारा उल्टा आगया, उल्टी तरफ से होगा, यह देखो, यह भी ऐसी चेंग सी आएगे, यह देखो, उपको नजबीक से दिखाती हूँ, देखो, सिंपल चेंग सी आएगे, पता नहीं चलता कहां से हमने कटिंग किया, जिस तरह हमने उदर किया, चार, तीन, दो, एक, एक करके, ऐसे ही हमें इधर इधर भी कर लेंगे, फंदे, छोटे बच्चे का हो, तो हमारा, एक, दो, दो जगा, एक, एक फंदा हम करेंगे, एक बड़ा है, इसलिए दो बार बार करना पड़ा है हमें, पांच बार बार किया, सीधी से लाई आ गई, सीधी ते हमारे पूरी स्लाई सीधी, ये फंदा एक आ लिया, ये हम ऐसे ही उतार लेंगे, उल्टी स्लाई, ये फंदा उतारा, उल्टा बुना, इसके उपर से ऐसे, एक और दो, ऐसे हम जैसे हमने उदर बुना, ऐसे हम इदर बुनके पुरा आपको बनाकर मैं दिखाती हूँ फिर्टा, ये देखो, पुरा बनके तियार हो गया, ये देखो, जो आपने एक एक फंदा हम उतारते हैं उसके लिए हमने देखो यह शेप इतनी अच्छी आती है ऐसे हमने दूसरा तरफ इतना पीछे वाला हिस्सा भी फिर दोनों हमने जाहसे जॉइंड कर देंगे और पिर आप चाहे तो क्रोशे के साथ भी इसको ऐसे बुन सकते हो यह फिले वारी वीडियो में बताए था कोश्य को बीडिंग कैसे कर नियो ж आप वह वह वीडियो देख के आपना सकते हूं peng men e 22,2 तो यहां 22,2 मैंने के आप चोटा बच्चे का बनाना हो तो ata कंफ यह यह को बिज्ट का met इसलिए मैंने बड़ा बनाया है आपको जूर पसांद आएगा आपकी ये कटिंग बहुत अच्छी तरह मैंने किया है आपको पसांद आएगी थैंक यू लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत बूलना